श्री शिवाय नमस्तुभ्यं। है कि सोमवार की अगर प्रदोष पड़ती है, बहुत ध्यान से सुनना महाराज, सोमवार की प्रदोष पड़ती है तो शंकर भगवान कैलाश पर निवास करते हैं। हमारे यहाँ कहते हैं सोमवार की जो प्रदोष पड़ती है वो इच्छा पूर्ति करती है।
थोड़ा ध्यान देना कथा पर। शंकर भगवान को पांच जगह पर आप जल चढ़ाते हो। मान लो अगर कोई विषम परिस्थिति है और आपको लग रहा है कि मेरा ये काम बाबा को कर देना चाहिए, ना जाने क्यों अटक रहा,
एक लोटा पानी, एक बेलपत्र, एक पुष्प, एक चावल का दाना व्यक्ति के निर्णय को बदल देता है महाराज।
मेरे भोलेनाथ जी को मेरा ये काम कर देना चाहिए, ना जाने क्यों अटक रहा।
उसका क्या भाव था, वो क्या उसकी किस्मत में कितना दुख लिखा हुआ था, उस दुख को केवल उसका एक लोटा पानी उसको सुख की ओर ले जाता है।
तो जो जो जगह पर आप जल समर्पित करते हो, जिस जिस जगह पर आप जल समर्पित करते हो, जैसे गणेश जी की जगह पर जल समर्पित करते हो, सबको मालूम है ना स्थान तो सबको मालूम है ना गणेश जी जैसे
एक लोटा जल हर समस्या का हल। तो आपके जीवन में कैसी भी समस्या हो, कैसी भी दुविधा हो या कैसी भी कुछ भी प्रॉब्लम्स चल रही हो, अगर आप एक लोटा जल सुबह शिवलिंग पर जाकर समर्पित करना चालू कर देते हैं, उसके बाद जीवन में कैसी भी समस्या हो भगवान उसको काट देंगे।
ये शिवलिंग है, ये जलाधारी है, ये दो चरण जहां से जल चढ़ाते हैं तो ये पानी घूमकर यहां से नीचे चले जाता है। अब जरा समझिएगा, आप जब शंकर जी के मन आपको लगे कि हमारा ये कार्य हो जाना चाहिए, ये कार्य हो क्यों नहीं रहा, आखिर मैं इतने दिन से लगी हूं, ये काम क्यों नहीं हो रहा, सबके काम हो रहे हैं, मेरा क्यों नहीं हो रहा?
आप में से कितने लोग हैं जो शंकर जी को रोज जल चढ़ाते हैं? जरा हाथ उठाइए।
तो विश्वास रखकर पांच सोमवार, छह सोमवार, सात सोमवार इसको कर कर देखिए।
बहुत बढ़िया, रख लो, वापिस रख लो, बहुत बढ़िया। हर हर महादेव, धन्यवाद बहुत बहुत।
गणेश जी का स्थान जहां से पानी बहता है उसके सीधे हाथ पर, वहां पर एक बेलपत्र समर्पित कर कर थोड़ा सा जल वहां समर्पित करिए।
और आप तो चढ़ाओ, साथ में अपनी अड़ोसन पड़ोसन और पीछे वाली धड़ोसन,
गजानन कार्तिकेय का स्थान, एक बेलपत्र समर्पित कर कर थोड़ा सा जल वहां समर्पित करिए।
इनको भी कहो कि एक लोटा पानी शिव को चढ़ाने में कुछ घटता नहीं है।
अशोक सुंदरी का स्थान, थोड़ा सा जल समर्पित करने से पहले बेलपत्र फिर जल।
वैसे तो बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिन्होंने शिवलिंग पर एक लोटा जल चढ़ाया और अपनी जो मन की कामनाएं थी वो भगवान भोले को बताई।
तीन स्थान। चौथा मां पार्वती जी का हस्त कमल, एक बेलपत्र समर्पित कर कर जल चारों तरफ चढ़ाने के बाद में पांचवा शिवलिंग के ऊपर बेलपत्र समर्पित कर कर पूर्ण जल शंकर को समर्पित कर देना।
उसके बाद ऐसा चमत्कार हुआ कि उनकी जिंदगी ही बदल गई। तो आपको जो भी ऐसा इंसान मिले जो दुखी है, परेशान है या कोई समस्या से घिरा हुआ है, तो आप उनको जानकारी दो कि एक लोटा जल शिवलिंग पर चढ़ाना चालू कर दे।
पांच स्थान का चढ़ा हुआ जल आपके जो काम अटक रहे हैं, जो कार्य में आपको तकलीफ आ रही है, बाबा को बस एक बेलपत्र और एक लोटे जल में से पांच स्थान पर जल समर्पित करने पर आप तुरंत, दो महीना भी नहीं लगेगा, मेरा विश्वास कहता है पंद्रह या बीस दिन में बाबा उसको स्वीकार।
तीन दोष मिट जाते हैं, पहला वास्तु, दूसरा पितृ, तीसरा कालसर्प दोष। ये तीन दोष शंकर जी पर एक लोटा पानी चढ़ाने से मिट जाते हैं। पानी मंदिर का नहीं, पानी अपने घर का लेकर जाओ।
पंद्रह से पहला जल कहां चढ़ाना है?
मंदिर का अगर पानी लिया है एक लोटा तो एक रुपया दान पेटी में चढ़ाओ, दो रुपया चढ़ाओ।
गणेश जी वाला स्थान। दूसरा कार्तिकेय वाला स्थान। अब इसको समझ लेना आप अच्छे से।
पर अगर मंदिर का लोटा ले रहे हो, मंदिर का पानी ले रहे हो, मंदिर की बाल्टी ले रहे हो, तो हमें फ्री में पानी नहीं चढ़ाना, हमें एक रुपया दो रुपया दान पेटी में डालना है, ब्राह्मण देवता के हाथ में देना है।
हम ये नहीं कह रहे हैं कि अपने गणेश जी की मूर्ति पे चढ़ाओ, हमने ये नहीं बोला। हमने ये भी नहीं बोला कि कार्तिकेय जी की मूर्ति पे जल चढ़ाओ, हमने ये भी नहीं बोला कि माता पार्वती जी की मूर्ति पे जल चढ़ाओ। आप तो जो शिवलिंग रखा हुआ है और जो जलाधारी बोल है उस पे जो शिवलिंग रखा है, जहां से पानी बह रहा है, उसके राइट हैंड में गणेश, हैंड में कार्तिकेय, बीच में अशोक सुंदरी,
गुरुजी हमने आपकी बाल्टी ली, गुरुजी हमने ये लोटा लिया, गुरुजी हमने पानी लिया, ये ब्राह्मण देवता ये आपका।
तो गुरुजी का कहना है कि हमें हर रोज एक नियम बनाना है, सुबह उठकर नहाकर सबसे पहला जो काम करना है वो है एक लोटा जल शंकर भगवान की शिवलिंग पर चढ़ाना है।
पार्वती जी का स्थान, हस्त कमल और ये शिवलिंग। आपको गणेश जी के ऊपर जाकर जल नहीं चढ़ाना, आपको कार्तिकेय के ऊपर जाकर जल नहीं चढ़ाना, आपको देवी जी के ऊपर जल नहीं चढ़ाना, आपको तो केवल शिवलिंग की जलाधारी पर और शिवलिंग पर जल चढ़ाना।
तो ये काम हमें रोज करना है। ये काम करते ही जैसे कि गुरुजी कहते हैं एक लोटा जल हर समस्या का हल, तो उसी प्रकार अगर आप एक लोटा जल शंकर भगवान पर चढ़ाते हैं तो आपकी जितनी भी समस्या है, जितनी भी प्रॉब्लम्स है, जितनी भी जीवन में दुविधा है, सब खत्म हो जाएगी।
पहला स्थान बोलते जाओ जम के, केवल जल नहीं, बेलपत्र, फिर जल। दूसरा कार्तिक, तीसरा अशोक सुंदरी, चौथा।
बस आपको विश्वास कर कर एक लोटा।
अब पार्वती जी को जो तुम जल चढ़ाओगी और बेलपत्र चढ़ाओगी उसमें तुम्हारा स्मरण होना चाहिए, तुम कहां बैठी हो, जल।